एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों को पता है कि कल JKSSB की तरफ से एक नोटिस आया था जिसमें उन्होंने पोस्ट को विड्रॉ करने की बात कही थी। वहीं आज एक और नोटिस आया है जो एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है JKSSB के तरफ से। क्या है वो अपडेट, उसके बारे में हम बात करेंगे पूरी डिटेल में और पाँच मिनट में मैं कोशिश करूंगा आपको सारा समझा दूं। आज से थोड़े टाइम पहले भी एक नोटिस आया था जिसमें जो वैकेंसीज एडवर्टाइज की गई थी उन्हें विड्रॉ करने की बात कही गई थी। तो मैंने आपको कहा था कि हो सकता है एस आर ओ दो सौ दो जो हटा है उसकी वजह से ये चीज़, ये स्टेप उठाया गया है ताकि जो आने वाली रिक्रूटमेंट है या जो आपकी चल रही थी उसको मॉडिफाई करके री एडवर्टाइज किया जाएगा या आपके एग्जाम किए जाएंगे। तो काफ़ी कंफ्यूजन थी। तो चलिए बात करते हैं क्या है उस नोटिस में। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिल सके और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हम जब भी कोई भी एक वीडियो अपलोड करें तो आपको उसकी नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए बात करते हैं डायरेक्ट नोटिस पे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप देख सकते हैं डेट क्या है। डेट है आपकी ग्यारह सितंबर, यानी कि आज ही का आपका ये नोटिस है। क्या नोटिस है इस पर हम थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये सब्जेक्ट है इसका notification of the Jammu and Kashmir probationer condition of service pay and allowances. अब ये कंडीशन क्या थी आपकी प्रोबेशन की, तो ये थी आपकी एस आर ओ दो सौ दो, जो पहले आप लोगों के जिसके तहत प्रोबेशन आपका पाँच साल का होता था, आपको सिर्फ बेसिक सैलरी मिलती थी। वो प्रोबेशन अब आपका हटा के कितना कर दिया गया है, दो साल का, जो कि हर एक अगर आप जाएं पी एस यूज़ में या तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में तो वो दो साल का ही है। तो इसके तहत अब क्या चेंजेस आए हैं और क्या चीज़ें आपके होंगी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही सिर्फ बता दूं। तो जो आप लोगों के यहाँ पे है, various administrative departments have referred different post for recruitment under Jammu and Kashmir special recruitment rules दो हज़ार पंद्रह। तो ये जो है अभी आपके सामने आप देख सकते हैं इस पॉइंट को डायरेक्ट यहाँ पे कहा गया है, whereas general administration department vide government order number six fifty four J K G A D of twenty twenty dated nineteen June twenty twenty, इसके अकॉर्डिंग इन्होंने कहा था इन्हें डायरेक्ट किया गया है रिक्रूटमेंट एजेंसीज को और अपॉइंटिंग अथॉरिटीज़ को कि अप्रोप्रिएट एक्शन लिया जाए किसके तहत जो वैकेंसीज ऑलरेडी रेफर की गई हैं या एडवर्टाइज की गई हैं under Jammu and Kashmir special recruitment rules 2015, यानी कि एस आर ओ दो सौ दो के तहत जो भी आपकी वैकेंसीज को रेफर किया गया था कि हमें इस डिपार्टमेंट में इतने लोगों की ज़रूरत है, आपकी नोटिफिकेशन आई है। अब वो किस तरह के हैं, वो तीन तरह के हैं। एक जिसमें आप लोगों ने अप्लाई किया है, एक जिसमें आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, और एक जिसमें आप लोगों का रिजल्ट आ चुका है और आपको अपॉइंटमेंट की ज़रूरत है और आपको अपॉइंटमेंट लेटर आएगा। तो इसमें कंफ्यूजन क्या थी जब आप लोगों का आया था कि ये सारी विड्रॉ हो गई है, तो इसी पे ही आज हम बात करेंगे। ये जो नोटिस आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा डिटेल में कहा गया है जो भी स्टेज है एडवर्टीजमेंट की या selection of the date of notification of Jammu and Kashmir probationer, तो जो भी आपके अभी स्टेज है उसके अकॉर्डिंग क्या एक्शन लिया जाएगा। तो पहला आप देख सकते हैं, पहला क्या है, जहाँ पे सिर्फ अभी रेफर किया गया है, यानी कि सिर्फ आपकी रिक्रूटमेंट को एडवर्टाइज किया गया है। इसमें आपके account assistant, panchayat account assistant और क्लास फोर नहीं आते हैं क्योंकि वो ऑलरेडी 2020 में आए हैं और इनमें ऑलरेडी जो नए रूल्स हैं वो इम्प्लीमेंट हुए हैं। तो क्या होगा, जो सिर्फ रेफर की गई हैं उनके लिए जो एक्शन लिया जाएगा, recruitment agency shall withdraw the advertisement and refer back all such post to GAD, general administration department. तो जितनी भी आपकी अभी तक रेफर की गई हैं, सिर्फ एडवर्टीजमेंट आई है, कुछ आप लोगों ने एग्जाम वगैरह नहीं दिया, उनके लिए कहा गया है कि उन्हें वापस से री एडवर्टाइज किया जाए और जो आपका एस आर ओ 202 का क्लॉज है उसे हटा के नया क्लॉज लाया जाए ताकि कल को कोई आपकी सिलेक्शन के बाद उस पर कोर्ट केस ना कर सके। और सेकंड स्टेप क्या है, तो सेकंड यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पे रिटन टेस्ट जो है वो हो चुका है बट इंटरव्यू अभी तक, अ, जो है वो कंडक्ट नहीं हुआ। और साथ में ही तीसरा क्या है, जहाँ पे इंटरव्यू जो है वो कंडक्ट हो चुका है और रिजल्ट जो है वो अभी तक डिक्लेयर नहीं किए गए, उन पे क्या एक्शन लेने की बात की गई है। तो उसमें कहा गया है जो रिक्रूटमेंट एजेंसीज है वो इश्यू करे एक addendum and advertisement notification notifying therein the application of the Jammu and Kashmir probationer, जिसमें कि जो रूल्स होंगे वो 2020 के एडवर्टाइज होंगे, इन्हें रेफर बैक करने के लिए नहीं कहा गया है। तो इस चीज़ का आप ध्यान दें। री एडवर्टाइज करके ये आ सकता है, लेकिन आपका जो स्टेप हो चुके हैं उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उस पर जो क्लॉज है आपका एस आर ओ 202 का, उसे हटा के नया वाला इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा ताकि इन पे आगे लीगली कोई चैलेंज ना कर सके। तो आप लोगों के लिए ये अच्छी न्यूज़ है जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिए हुए हैं, कई लोगों का इंटरव्यू पेंडिंग है, कई लोगों का एग्ज़ाम हो चुका है। और नेक्स्ट क्या चीज़ है, तो नेक्स्ट चीज़ है जहाँ पे सिलेक्शन जो है वो ऑलरेडी हो चुकी है कं-, अ, लोगों की और फाइनल अपॉइंटमेंट ऑर्डर आने हैं, उसके लिए भी कहा गया है जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी है वो इशू करेगा order as per the Jammu and Kashmir probationer, जो कि आपके न्यू रूल्स आए थे 2020 में, यानी कि जिसमें एस आर ओ दो का जितनी भी चीज़ें हैं उसे हटा दिया गया है। तो ये I hope आप लोगों को एक क्लैरिफिकेशन मिल चुकी होगी। जो री एडवर्टाइज होंगी वो सिर्फ वही हैं जिनका अभी तक कोई एग्जाम नहीं हुआ, जो लोग एग्जाम दे चुके हैं, जिन लोगों का अभी टाइपिंग टेस्ट है या फिर इंटरव्यूज हैं। आप लोगों के लिए एक अच्छी न्यूज़ है कि आप लोगों की ये एडवर्टीजमेंट रहेगी और आप लोगों को जॉब मिलेगी। हम यही चाहते हैं कि आप लोगों को जॉब जल्द से जल्द मिले। तो यही था इंपॉर्टेंट। आपको ये मैं पीडीएफ हमारे ग्रुप में सेंड कर दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जो जॉब्स हैं, details of post of which type test conducted by selection not completed, तो ये सारी एक डिटेल है, ये मैं आपको दे दूंगा। तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको जे एंड के के रिलेटेड जितनी भी रिक्रूटमेंट के रिलेटेड अपडेट्स हों आपको सबसे पहले मिल जाएँ। तो okay guys, bye bye, take care, have a good day.